तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास के उर्दू के रौशनी की किताब से दो चैप्टर। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा दूंगी, ठीक है। बहुत ही सिंपल सिंपल सा चैप्टर है जिसे आप लोग खुद से भी पढ़ सकते थे, लेकिन आप लोग का कमेंट आ रहा था तो मैं सोची फटाफट कंप्लीट करा देती हूँ। अब आप लोग का एग्ज़ाम भी नज़दीक है, ठीक। तो दो चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं, एक चैप्टर नंबर एट है और दूसरा है चैप्टर नंबर नाइन। जो आठवां चैप्टर है उसका नाम है waris Shah se, और ये जो चैप्टर है ये एक नज़्म यानी कि कविता है, याद रखना है। क्या है ये चैप्टर? एक नज़्म। और कौन सी भाषा में लिखी हुई ये नज़्म है? तो पंजाबी भाषा में है, यानी कि ये जो नज़्म है ये एक पंजाबी नज़्म है। क्यों? क्योंकि ये पंजाबी भाषा में लिखी गई थी। किसने लिखा था, यानी कि इस नज़्म के राइटर मुसन्निफ़ कौन है? तो वो है अमृता प्रीतम। अमृता प्रीतम जो है ना वो पहली बार पंजाबी भाषा में इस नज़्म waris Shah se इस नज़्म को लिखी थी, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग चैप्टर नंबर एट कंप्लीट करेंगे, फिर मैं नाइन को कंप्लीट करवाऊंगी, ठीक। तो आप लोगों को तो पता चल ही गया होगा कि इस चैप्टर में किसके बारे में बात की गई है। डायरेक्ट टाइटल से ही मालूम चल रहा है। टाइटल क्या है? waris Shah se, यानी कि इस नज़्म में waris Shah se बातें की गई है। इस चैप्टर में किससे बातें की गई है? तो waris Shah se। अब बात आती है कि waris Shah कौन है। तो waris Shah देखिए वो अपने ज़माने के बहुत बड़े शायर थे और आप यूँ कह सकते हैं कि वो एक सूफ़ी भी थे, ठीक। तो नॉर्मली आप लोग ये याद रखिएगा कि waris Shah अपने ज़माने के एक बहुत बड़े शायर थे, ठीक है। और उनकी मौत हो गई रहती है waris Shah की, तो उनकी मतलब उनको याद कर कर और अमृता प्रीतम उन पर नज़्म लिखती हैं कि अगर आप अभी ज़िंदा रहते तो ये सब नहीं होता, ठीक। ऐसे होता है ना, किसी की मौत हो जाती है, उनको याद कर कर सोचते हैं हम लोग कि आप ऐसे अभी तक ज़िंदा रहते तो ये सब नहीं होता, ये दिन देखने को नहीं मिलता, ऐसी कुछ नहीं होती, आप वापस लौट आइए। तो उसी तरह जो है ना अमृता प्रीतम waris Shah se इस नज़्म में बातें की गई हैं। चलिए हम लोग समझ लेते हैं क्या क्या बातें की हैं। देखिए इस नज़्म के शुरुआत में अमृता प्रीतम लिखी है कि आज waris Shah se कहती हूँ अपनी कब्र से बोलो और इश्क की किताब का कोई नया वर्क खोलो। यहाँ पर बोल रही हैं अमृता प्रीतम कि आज मैं waris Shah se कहती हूँ कि अपनी कब्र से बोलो और इश्क की किताब, अपनी इश्क की जो किताब है ना उस किताब का कोई एक नया वर्क खोलो, यानी कि नया पन्ना खोलो, कोई नया पेज खोलो, ठीक है। ए दर्दमंदों के दोस्त पंजाब की हालत देखो, चौपाल लाशों से उठा पड़ा है, चिनाब लहू से भर गया है। यहाँ पर बोल रही हैं अमृता प्रीतम कि ए दर्दमंदों के दोस्त, किसको बोल रही हैं? waris Shah को बोल रही हैं, जो कि waris Shah अपने ज़माने के शायर थे और यहाँ तक कि दर्दमंदों की बहुत ज़्यादा मदद किया करते थे, गरीबों की मदद करते थे, लोगों के जज्बातों को समझा करते थे। तो वही बोल रही हैं कि ए दर्दमंदों के दोस्त पंजाब की हालत देखो, ये जो पंजाब है, पंजाब में चारों तरफ लाशों का ढेर लगा हुआ है, लाशों से उठा पड़ा है ये पंजाब। चेनाब, यहाँ तक कि जो चेनाब नदी है वो लहू से भर गया है, यानी कि खून से भर गया है। आज ये पंजाब की हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई है, दयनीय स्थिति है। पंजाब की हालत देखो, इस ज़रख़ेज़ धरती से जहर फूट निकला है, देखो सुर्खी कहाँ तक आ पहुँची और कहर कहाँ तक आ गया। बोल रही हैं कि इस ज़रख़ेज़ धरती से, ये जो उर्वरा धरती थी जिससे हमेशा फसल उगा करता था, अब इस धरती से जहर फूट निकला है, अब इस धरती से जहर निकल रहा है। देखो सुर्खी कहाँ तक आ पहुँची है। देखो आज पंजाब की हालत, जो टाइटल है आप बोल सकते हैं वही पंजाब की हालत के बारे में बताया गया है कि देखो आज पंजाब की हालत कैसी हो गई है और कितना बड़ा पंजाब पर कहर टूट पड़ा है। जहाँ प्यार के नगमे गूंजते थे वह बांसुरी जाने कहाँ खो गई और रांझे के सब भाई बांसुरी बजाना भूल गए। बोला जा रहा है कि जहाँ रांझे के सभी भाई मिलकर एक साथ बांसुरी बजाया करते थे और प्यार के नगमे चारों तरफ गूंज उठता था, अब वो रांझे के सब भाई जो है ना बांसुरी बजाना भूल गए। अब वो बांसुरी जाने कहाँ खो गई, पता नहीं वो बांसुरी कहाँ खो गई। waris Shah मैं तुमसे कहती हूँ, क्या कहती हूँ कि अपनी कब्र से उठो और इश्क की किताब का कोई नया वर्क खोलो। अपनी कब्र से उठो waris Shah और इश्क की, अपनी इश्क की किताब का कोई नया पेज, कोई नया पन्ना खोलो, क्योंकि पंजाब के लोगों में अब कोई अपनापन नहीं बचा है। सभी लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं और पंजाब की हालत बहुत ज़्यादा बद से बदतर हो गई है। इसीलिए मैं कहती हूँ कि तुम उठो और इन लोगों को इश्क सिखाओ। हर गले से गीत टूट गया, हर चरखे का धागा टूट गया, सहेलियाँ एक दूसरे से बिछड़ गई, चरखों की महफिल वीरान हो गई। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हर गले से गीत टूट गया, हर गला जो गीत गाया करता था अब वो गीत टूट गया, हर चरखे का धागा टूट गया। ठीक है, सभी लोग जो एक साथ बैठकर काम किया करते थे, जो सहेलियाँ एक दूसरे से बातें करती थी, वो सहेलियाँ एक दूसरे से बिछड़ गई, वो लोग एक दूसरे से बिछड़ गए और चरखों की महफिल वीरान हो गई। और वो जो चरखों का महफिल है जहाँ पर लोग क्या करते थे, धागा बनाते थे, ठीक है, एक साथ बैठकर, वो चरखों का जो महफिल है अब वो महफिल वीरान हो गया, खाली हो गया। अब ना ना ही वहाँ पर लोग आते हैं और ना ही वो एक साथ बैठकर काम करते हैं। वो अपनापन था ना, अब वो ख़त्म हो चुका है। इसीलिए waris Shah मैं तुमसे कहती हूँ, अपने कब्र से उठो और इश्क की किताब का कोई नया वर्ग खोलो। इसीलिए waris Shah मैं तुमसे कहती हूँ कि अपने कब्र से उठो और अपने इश्क की किताब का कोई नया पेज, कोई नया पन्ना खोलो, ताकि लोगों को समझ में आ सके, वो एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहे हैं, लोगों के बीच अपनापन हो। तुम इश्क सिखाओ waris Shah. तो यहाँ पर होता है आप लोगों का chapter number eight complete. I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं चैप्टर नंबर नाइन की तरफ। चैप्टर नंबर नाइन का नाम है diye, याद रखना है। और ये एक मराठी नज़्म है, यानी कि मराठी भाषा में लिखी हुई ये कविता है। राइटर कौन है, मुसन्निफ़, वो है अरुण कोल्हटकर, याद रखिएगा। अरुण कोल्हटकर अरुण कोल्हटकर जो है ना वो मराठी भाषा में इस नज़्म, इस कविता को लिखे थे, ठीक। तो ये एक मराठी नज़्म है और मराठी से उर्दू भाषा में ट्रांसलेट करने का काम किसने किया, तो सादिक ने किया था। तो मुतरजिम ट्रांसलेटर हो गए सादिक, याद रखना है। मराठी भाषा से उर्दू भाषा में सादिक ने ट्रांसलेट किया, जो कि आप लोग के बुक में ये लिखा हुआ है उर्दू भाषा में, ठीक। ये थोड़ा अजीब टाइप का नज़्म है, आप लोगों को समझ में आएगा ये नज़्म, इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मैं तशरीह करूँगी समझ में आ जाएगा। लेकिन होता है ना कि नज़्म लिखने का कोई मकसद, किस चीज़ के ऊपर ये नज़्म लिखा गया है, वो इस नज़्म में साफ साफ जाहिर नहीं हो पा रहा है। देखिए मैं आप लोगों को पढ़ कर बता रही हूँ। कहीं से कुछ सड़ने की बू आ रही थी और मैं जेब से रुमाल निकालने वाला था कि मेरी छोटी उंगली नीचे गिर गई। लो भाई, बोल रहे हैं कि कहीं से कुछ सड़ने की बदबू आ रही थी और मैंने सोचा कि मैं जेब से रुमाल निकाल लूँ, और जैसे ही रुमाल निकालने ही वाला था अपने जेब से, वैसे ही मेरी छोटी उंगली जो है ना वो कट कर नीचे गिर गई। उसे मैंने दूसरे हाथ से उठा लिया तो नाक ही निकल के आ गई रुमाल के साथ, जैसे जिसे रुमाल में लपेट कर मैंने जेब में डाल लिया। मेरी छोटी उंगली कट कर नीचे गिर गई तो उस छोटी उंगली को मैंने दूसरे हाथ से उठा लिया और फिर रुमाल निकाल कर जैसे ही मैंने नाक पर रखा तो नाक ही निकल आई रुमाल के साथ, ठीक, जिसे रुमाल में मैंने लपेट लिया उस नाक को, ठीक। उसके बाद से क्या किया, अपने जेब में डाल दिया। फिर भी कहीं से कुछ सड़ने की बू आ रही थी, इसलिए मैंने जेब ही जेब में नाक सिकोड़ी और देखने ही वाला था कि छोटी उंगली में कीड़े तो नहीं पड़ गए। उसी वक्त दिए बुझ गए। यहाँ पर बोल रहे हैं कि फिर भी कहीं से कुछ सड़ने की बू आ रही थी, मैं मैं नाक पर रुमाल रखा और नाक निकल कर रुमाल में आ गई, फिर मैंने उस नाक को लपेट कर जेब में रख लिया, लेकिन फिर भी कहीं से सड़ने की बू आ रही थी, इसलिए मैंने जेब ही जेब में नाक सिकोड़ी, मेरा नाक तो जेब में था, जेब ही जेब में नाक सिकोड़ी और देखने वाला था कि कहीं छोटी उंगली जो है ना, छोटी उंगली में कीड़े तो नहीं पड़ गए। तब तक उसी वक्त क्या हो गया, दिया बुझ गया, दिए बुझ गए। लो भाई, आप लोगों को समझ में आ रहा है कि इस नज़्म लिखने का मकसद क्या है, गोल उतना साफ साफ जाहिर नहीं हो पा रहा है, ठीक। तो वही बात बोल रही हूँ, लेकिन ये मतलब इसलिए लिखा गया है ना नज़्म उन लोगों के लिए जो हमेशा जैसे कि जिनका जुकाम हो गया रहता है, वो क्या करते हैं, रुमाल लिए रहते हैं और नाक को मतलब नाक पर रखते हैं और फिर उसी के साथ फिर जेब में रख लेते हैं, ठीक है, फिर नाक पोंछते हैं और फिर रख लेते हैं, जिनको जुकाम हो गया रहता है, ठीक। तो उसी तरह उस रुमाल में जो है ना कीड़े पड़ जाते हैं, बदबू आने लगता है। तो इस तरह की जो आदत होती है बहुत गंदी आदत होती है, बहुत बुरी आदत, तो इस तरह लोगों को नहीं करना चाहिए। शायद इस कविता के माध्यम से यही लोगों को बताने की कोशिश की जा रही है कि जब सर्दी जुकाम होता है तो लोग क्या करते हैं, रुमाल निकाल कर नाक पोंछते हैं और फिर रख लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तो I think आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। चैप्टर एट और चैप्टर नाइन दोनों कंप्लीट हो गया एक साथ। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं।
बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक तो बनता है, अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।